हाई फ्रेंड्स आप देख रहे हैं VS Astrology मैं गौरा आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं VS Astrology में दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करेंगे Jupiter in 10th house गुरू या ब्रहस्पती आपकी कुण्टली के दसवे घर या दसवे भाव में होंगे तो क्या फल देंगे दोस्तों लेसन की शुरुवात करने से पहले कुछ बातों का विशेज ध्यान रखें पहली बात गुरू की या पर जो भी रिजल्ड़ बताओ जो भी परिणाम बताओं उसकी निशकर्ष पर पहुशने से पहले उसकी अनुपात पर पहुशने से पहले उसकी डिगरी देख ले ज़ी अपने जयादा फल दे पाएंगे चाहे फल बूरे हो चाहे अच्छे हो दस से लेकर बीस तक की जाए फर्स्ट वीडियो देखें आपको एक जानकारी मिल जाएगी अगली बात दोस्तों यह कि ब्रहस्पति जब दसवे घर में नीच के होंगे तब अब दोस्तों यह ब्रहस्पति के सामानने बाते आपको बताई अब दोस्तों हम शुरुबात करते हैं कि ब्रहस्पति दसवे घर में अलग-अलग राश्यों के साथ होंगे तो वो अपनी महादशाय अंत्रदशा में क्या फल देंगे दोस्तों मैं आपको एक ही बार में बता देता हूं कि ब्रहस्पति किन नंबर्स या किन राश्यों के साथ अच्छे फल देंगे और किन नंबर्स या किन राश्यों के साथ अपनी महादशाय अंत्रदशा में खराब फल देंगे दोस्तों नोट डाउन कर लीजिए सबसे पहले मैं आपको अच्छे फल बता देता हूं कि किन राशियों के साथ ब्रज़पती दसवे घर में होंगे तो अच्छे फल देंगे ब्राजपती जब एक नंबर या मेश राशी के साथ हो, दो नंबर या व्रशब राशी के साथ हो, तीन नंबर या मिथुन राशी के साथ हो, पांच नंबर या सिही राशी के साथ हो, छे नंबर या कन्या राशी के साथ हो, आठ नंबर या व्रशिक राशी के साथ, 9 नमबर या धनू राशी के साथ और 12 नमबर या फिर मीन राशी के साथ यदि ब्रसपती दसफे घर में है तो यहाँ पर अपनी महादर्शा या अंतरदशा में बहुत अच्छा फल ब्रसपती देंगे इसके अलावा जो राशीया बची दोस्तों उन राशी के साथ ब्रसपती अपनी महादर्शा या अंतरदशा में खराफ फल देंगे कौन सी राशीया है वो राशीया है चार नमबर या करक राशी साथ नमबर या तूला राशी दस नमबर या मकर राशी और ग्यारा नमबर या फिर कुम्बराशी इन राशी के साथ ब्रसपती अपनी महादर्शा अंतरदशा में खराफ फल देंगे दोस्तों चार नमबर के साथ ब्रसपती उच्छ के माने जाते हैं तो कोई भी सामानने तहीं कह सकता है कि चार नंबर के साथ ब्रहस्पति उच्च के है, तो यहां पर आपको बहूत अच्छा फल देंगे, लेकिन ऐसी वास्तिविक्टा नहीं है। जब ब्रहस्पती चार नंबर के साध़ दसवे घर में होगे तो यह तूला लगना की गुंडली बने गी और तूला लगने की गुंडली बरहस्पती अतिमारक घहा आने जाते हैं इसलिए ब्रहस्पती खराफल रहे समें भूसρά में कुझन कुछ दिक्करत के परिषानी जरू यदि दसवे घर में हैं, तो नीच के यहाँ पर ब्रहसपती माने जाते हैं, तो यहाँ पर अपने खराफ़ देंगे, लेकिन जैसा मैंने अपने वीडियो के शुरुआत में कहा, कि यहाँ पर एक स्तिती है, जब ब्रहसपती अपने अच्छे फल दे सकते हैं, वो इस्तिती हैं नीच भंग राज योग के इस्तिती, यदि ब्रहसपती का नीच भंग ओर आए दसवे घर में, तो दस नमबर या मकर राशी के साथ भी ब्रहसपती उच्च के समान बहुत अच्छे फल देंगे, बाकी के तूला राशी या फिर कुम्ब राशी के साथ भ्रहसपती खराब फल ही देंगे दसवे घर में, दोस्तों यह मैंने आपको बता दिया कि किन राशी के साथ अच्छे किन राशी के साथ खराब फल भ्रहसपती के मिलेंगे, मैं आपको बता देता हूँ कि क्या खराब और क्या अच्छे फ़ल मिलेंगे सबसे पहले अच्छे फ़लों से शुरुआत करते हैं दोस्तों यदि ब्रहस्पती आपके या किसी और के भी अच्छे हैं दस्वे घर में ब्रहस्पती बैठे हैं तो व्यक्ति की नौकरियर व्यवसाय में बहुत अच्छा समय होता है नौकरियर व्यवसाय के लिए, नौकरिय में पदोनती की योग होते हैं, नौकरिय में इंक्रिमेंट की योग होते हैं, ब्रहस्पति की महादशाय या अंतरदशाय में, व्यवसाय में भी आगे बनने की के योग होते हैं चोंवू की उन्नति के योग होते हैं व्यक्ति नोकरी वहASH Colin जब Een आता की करता है जब रहास्पति अपनी रची अप्सवांड अच्छी व्यक्ति कि हो जाती है परिवार व्यक्ति का साथ देने वाला होता है व्यक्ति परिवार को साथ में लेकर चलने वाला हो जाता है जब रहस्पति अपनी द्रश्टी चौते घर में डालते है तो माता से व्यक्ति को लाब होता है व्यक्ति माता की रिस्पेक करने वाला होता है मकान भूमी गाड़ी वहन व्यक चोटे मोटे रोगों पर विड्याएं होती है तो इस तारह अपने अच्छे फल देते हैं जब अच्छे बैठ़ें हो इसके अलावा इधि ख़राब बैठें हो तो और व्यधि को चल रही तो मेरी सलाही है कि बिल्कुल भी शुरूर ना करें क्योंकि उसमें उसे दिक्कत परशानी जाएगी, नौकरी भी यदी करता है व्यक्ति तो नौकरी में भी कुछ दिक्कत परशानी व्यक्ति को जाती है, पदोन्ति चाहता है तो उसकी मन्चाही पदोन्ति उसे मिल नहीं प साथी साथ परिवार से कुछ ने कुछ दिक्कत परिशानी उसे चलती रहती है जब ब्रहस्पति अपने दर्ष्टी चौते घर में डालते है तो या तो माता से व्यक्ति की दूरी हो जाती है या माता का स्वास्थ व्यक्ति का व्यक्ति की माता का स्वास्थ खराब हो जाता है यदि व्यक्ति मकान भूमी गाड़ी वहान बनाना चाहे खरीदना चाहे तो उसमें डीले होता है या उसमें कुछ न कुछ परिशानी आती है जब ब्रहस्पति अपने दस्ट्री छटवे घर में डालते हैं तो व्यक्ति को छोटे मुटी बीमारिये भी परिशान करती है चोटे मुटी परिशानी उसे परिशान करती है फिजूल के आपस्टेकल्स उसे परिशान करते रहते हैं चोटी मुटी दुरखटनाओं के योग बने रहते हैं यदि व्यक्ति कहीं से कर्ज लेता है तो उसे कर्ज चुकाने में उसे दिक्कते परिशानी जाती है शत्रुओं से व्यक्ति को कुछ दिक्कते परिशानी बनी रहती है तो इस तरह कि ब्रहस्पति अपने खराफ फल देता है दोस्तों ब्रहस्पति जब खराफ फल दें तो उसका एक उपाय है वो उपाय यह कि ब्रहस्पति देव का एक बीज मंत्र है ओम ब्रहस्पते नमा इस बीज मंत्र की एक मालकर जब आप जरूर रोज करें आपको ब्रहस्पति देव के जो खराफ फल मिल रहे हैं उसमें जरू भी करें आपने ये वीडियो देखा आपका बहुत बहुत धन्यवाद बाई बाई